सो वेलकम टू ऑल आज हम लोग जो है Gandhi का समाजवाद पर विचार के बारे में क्लास में जो है बातचीत करेंगे। जब हम Gandhi जी के आर्थिक विचारों पर चर्चा करते हैं तो यह ज़रूरी हो जाता है कि हम समाजवाद पर उनके दृष्टिकोण की चर्चा ज़रूर करें। दुनिया जब पूंजीवाद के विकल्पों की बात करती है या उस पर चिंतन करती है तो गांधीवादी अर्थनीति या गांधीवादी आर्थिक चिंतन जो है पर चर्चा करना स्वाभाविक हो जाता है और समीचीन प्रतीत होता है। बीसवीं सदी के आरंभिक दशकों में जब Gandhi जी हिंद स्वराज के माध्यम से साम्राज्यवादी पूंजीवाद और अनियोजित औद्योगिकरण से उत्पन्न होने वाली समस्याओं, मसलन आर्थिक असमानता, गरीबी और बेरोजगारी, औपनिवेशिक शोषण इत्यादि मुद्दों पर जब अपनी बात रख रहे थे, उनके समाधान के लिए अपना दर्शन गढ़ रहे थे, विश्व भर में पूंजीवाद के विकल्प के रूप में समाजवाद का भी उभार उसी समय बहुत तेज़ी से हो रहा था। क्योंकि गांधीवादी अर्थशास्त्र और समाजवाद दोनों का जो उद्देश्य है वो पूंजीवाद जनित समस्याओं के समाधान को प्रस्तुत करना है, इसीलिए कई बार समाजवाद और पूंजीवादी जो विचारधाराएँ हैं, सॉरी समाजवाद और गांधीवाद का जो आर्थिक चिंतन की जो दोनों वैचारिकी है, एक दूसरे के बहुत बहुत ही निकटस्थ प्रतीत होती है, लेकिन लेकिन वास्तव में ऐसा है नहीं। Gandhi जी ने कभी भी समाजवाद का समर्थन नहीं किया, उस समाजवाद का सम, उस समाजवाद का जिसको हम जो पश्चिमी दुनिया में विकसित हुआ, जिसको कई बार हम वैज्ञानिक समाजवाद के रूप में भी जानते हैं। समाजवाद के संदर्भ में Gandhi जी खुद कहते हैं कि समाजवाद शब्द का शब्द का जो शब्दकोशीय अर्थ है, शब्द उसको देखने के बावजूद भी मैं उस स्थान से कतई आगे नहीं बढ़ सका जहाँ मैं इस शब्दकोश, इस शब्द के अर्थ को जानने से पहले था। यानी कि जो तत्कालीन समाज, तत्कालीन समय में या जो प्रचलित वैज्ञानिक समाजवादी चिंतन था, उससे Gandhi जी का कोई सीधा संबंध नहीं था। तो आज हम इस लेक्चर के माध्यम से ये जानेंगे कि समाजवाद क्या है। पहले हम समाजवाद पर एक छोटी सी टिप्पणी जानने की कोशिश करेंगे, टिप्पणी के माध्यम से कि मूलतः समाजवाद क्या है, समाजवाद क्या कहना चाहता है, किस तरह की विचारधारा है ये, इसका जो, इसकी जो मूल बातें हैं उस पर हम थोड़ी चर्चा करेंगे। फिर हम ये जानेंगे कि Gandhi जी इस समाजवाद की किस प्रकार आलोचना करते हैं और इसी आलोचना के क्रम में वे इस, इस समाजवाद पर Gandhi जी का दृष्टिकोण क्या है, इस पर हम बात करेंगे। और इसी पर चर्चा करते करते हम ये जानने का भी, हम ये भी जानने का प्रयास करेंगे कि Gandhi जी जो है किस तरीके से अपना समाजवाद, समाजवाद पर एक अपना व्यक्तिगत चिंतन भी गढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम शुरुआत करें तो समाजवादी विचारधारा 19वीं सदी के अंत में पूंजीवादी व्यक्तिवाद की प्रतिक्रिया स्वरूप जन्म ली थी।
यानी पूंजी, हमने आपको पहले बता दिया था पिछली क्लास में कि पूंजीवाद पर Gandhi जी के विचार क्या थे, उसमें हमने आपको पूंजीवाद भी बता दिया था। तो जो पूंजीवादी व्यक्तिवाद था, उसकी प्रतिक्रिया, उसकी बुराइयाँ, उसकी खामियों के खिलाफ जो है आ, समाजवादी चिंतन की शुरुआत 19वीं सदी के अंतिम दशक में हो रही होती है। राजनीतिक जीवन में यह विचारधारा पूर्ववर्ती विचारधारा के समान ही, यानी पूंजीवाद के समान ही जो है आर्थिक क्षेत्र से मानव जीवन में प्रवेश करती है और समस्त सामाजिक बुराई के लिए आर्थिक असमानताओं को जिम्मेदार ठहराती है। जैसा कि हम जैसा कि हम जानते हैं, जो पूंजीवादी चिंतन था वो भी आर्थिक क्षेत्र के माध्यम से राजनीतिक जीवन में प्रवेश करता किया और व्यक्ति को स्वतंत्र छोड़ दो इस नारे के साथ जो है वो सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक जीवन में हस्तक्षेप की बात करते करता है और एक नए प्रकार का जो है सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक दर्शन या जीवन दर्शन प्रस्तुत करता है। इस जीवन इस इस पूंजीवादी दर्शन का जैसे जैसे विकास होता है तो इसकी अपनी खामियाँ भी सामने आती हैं। तो इन्हीं खामियों और इन्हीं बुराइयों को एड्रेस करते हुए, उनके उनका समाधान प्रस्तुत करते हुए 19वीं सदी के अंत में समाजवादी विचारधारा प्रवेश करती है और राजनीतिक जीवन में उसी पूर्ववर्ती विचारधारा यानी पूंजीवादी विचारधारा के समान यह भी जो है आर्थिक क्षेत्र से हमारे जीवन में प्रवेश करती है और यह मानती है कि जितनी जो भी आर्थिक असमानताएँ हैं वही समस्त सामाजिक बुराइयों का कारण है। तो समाज में जो मानवकृत असमानताएँ हैं उनका जो है उन, उनका सम, उनको समाप्त किया जाना समाजवाद का मूल लक्ष्य है। समाजवाद मानता है कि जब तक मानवकृत जो असमानताएँ हैं उनको समाप्त नहीं किया जाएगा तब तक जो है समाज की सम, जो है बुराइयों से नहीं लड़ा जा सकता है। इसी के साथ समाजवाद क्या कहता है कि भौतिक संसाधनों का जो संकेंद्रण है वह सामाजिक अन्याय का द्योतक है। पूंजीवाद जो है भौतिक संसाधनों का केंद्रित का केंद्रण कर देता है, वो व्यक्ति में, समूह में या में उसका केंद्रीकरण हो जाता है, उस वो निजी लाभ के लिए उसका उपयोग किया जाने लगता है। समाजवाद इन्हीं का जवाब देता है और कहता है कि भौतिक संसाधनों का जो उत्पादन के संसाधन है उनका संकेंद्रण जो है सामाजिक अन्याय का द्योतक है, सामाजिक अन्याय का कारण है। इस प्रकार जो है समाजवाद व्यक्तिगत पूंजी, व्यक्तिगत संपत्ति, समाजवाद, बाजारवाद, पूंजीवाद, आर्थिक प्रतियोगिता आदि पर आधारित सामाजिक राजनीतिक व्यवस्था का विरोध करता है, उसकी आलोचना करता है। समाजवाद का उद्देश्य एक ऐसे समाज की स्थापना है जिसमें उत्पादन के मौलिक संसाधनों का वितरण सामाजिक नियंत्रण में हो और समानता के आधार पर हो। आर्थिक आधार पर जो मतभेद हो, आर्थिक आधार पर जो वर्ग भेद समाज में बन गया है वो जो है समाप्त किया जाए, ऐसा प्रयास जो है समाजवादी चिंतन के माध्यम से किया जाता है।
आ, समाजवाद कहता है कि जब तक उत्पादन के साधनों पर निजी स्वामित्व तो बना रहेगा, समाज में विषमताएँ विद्यमान रहेंगी। अतः समाजवाद न केवल व्यापक अर्थों में उत्पादन के सारभूत संसाधनों के सामाजिकरण की मांग करता है, बल्कि वह उन लोगों के निजी आय को भी, का भी अंत कर देना चाहता है जो समाज के लिए उपयोगी नहीं है, बल्कि समाज में असमानता और गैर बराबरी का कारण बनते हैं। समाजवाद अपने इस आदर्श को पाने के लिए जो साधन अपनाता है, उसको वह एक सामाजिक क्रांति के माध्यम से पाना चाहता है, सामाजिक क्रांति को अपना साधन के रूप में अपनाता है और आ, कहता है कि एक वर्ग संघर्ष के माध्यम से इस जो है आ, समाज की गैर बराबरी और असमानता को समाप्त किया जाएगा। वह मानता है कि पूंजीवादी औद्योगिक समाज में जो है समाज स्पष्ट रूप से दो वर्गों में विभाजित हो गया है। एक सर्वहारा वर्ग है जो बहुत बड़ी संख्या में है, जिसके पास कुछ भी नहीं है अपने श्रम की शक्ति को बेचने के अलावा, और दूसरा वर्ग बुर्जुआ है जो बहुत छोटे पैमाने पर मुट्ठी भर लोग हैं, लेकिन उत्पादन की इकाइयों और संसाधनों पर अपना ऐसा नियंत्रण स्थापित कर बैठे हैं कि लाभ के आ, का सबसे बड़ा हिस्सा उनके हाथ में जाता है और जो समाज में अमीर और गरीब के बीच की खाई है वो दिनों दिन बढ़ती जा रही है। इसको वर्ग संघर्ष के माध्यम से समाप्त करके, सर्वहारा की तानाशाही ला करके, वर्ग संघर्ष के माध्यम से सर्वहारा की तानाशाही को स्थापित करके जो है इस समस्या का समाधान किया जाना चाहिए और किया जा सकता है। Gandhi जी आ, ये हमारा ये जो है समाजवाद का मूल विचार है जो जो हम जो जिस जिस पर Gandhi जी अपनी टिप्पणी करते हैं। इस कक्षा में आने वाले थर्टी फोर थर्टी मिनट्स में हम Gandhi जी के दृष्टिकोण पर बात करेंगे कि जो समाजवाद का दर्शन जो हमने अभी आपको बताया कि किस तरीके से वो समाज की विषमताओं को, समाज की असमानताओं को एड्रेस करने का प्रयास करता है, उसको समाप्त करने का प्रयास करता है वर्ग संघर्ष और अन्य व्यवस्थाओं के माध्यम से। Gandhi जी किस तरीके से उसको देखते हैं? वर्ग संघर्ष का जो विचार है अनिवार्यतः हिंसा पर आधारित विचार है। वह मानता है कि दो वर्गों के बीच संघर्ष, यानी कि पूंजीपति और श्रमिकों के बीच, बुर्जुआ और सर्वहारा के बीच, बुर्जुआ मतलब पूंजीपति, सर्वहारा मतलब श्रमिक, इनके बीच संघर्ष अवश्यंभावी है और वह संघर्ष होगा। जब वह संघर्ष होगा तभी समाज का जो है पुनर्निर्माण होगा, पुनर्गठन होगा समाज का।
Gandhi ji समाजवाद के इसी दृष्टिकोण से, इस हिंसक दृष्टिकोण से ताल्लुक नहीं रखते हैं, इत्तेफाक नहीं रखते हैं। जैसा हम जानते हैं, हम सभी जानते हैं कि Gandhi जी अपने चिंतन में, Gandhi का समूचा चिंतन ही मूलतः अहिंसा के आदर्श पर खड़ा है। Gandhi कहते हैं कि अगर कहीं भी अहिंसा का प्रयोग असफल होता है तो वह अहिंसा के सिद्धांत की कमी की वजह से नहीं होगा, बल्कि अहिंसा के सिद्धांत में व्यक्ति के विश्वास की कमी की वजह से होगा। अर्थात वे मानते हैं कि अहिंसा का जो सिद्धांत है वो अप्रतिम ताकतवर है। अगर वह सिद्धांत कहीं किसी जगह फेल होता है, तो असफल होता है, तो उसमें उस सिद्धांत की गलती नहीं है, बल्कि किसकी गलती है? गलती है उस सिद्धांत को लागू करने वाले लोगों में, क्योंकि उनका विश्वास अहिंसा के सिद्धांत में उतना मजबूत नहीं है जितना की आवश्यकता है। तो Gandhi जी को समाजवाद के सामाजिक क्रांति या वर्ग संघर्ष के विचार से जो है Gandhi जी को आ, की जो आपत्ति है, Gandhi की जो मूल आपत्ति है वो यहीं से शुरू होती है। तो Gandhi जी क्या कहते हैं, हम इस पर आगे चर्चा करेंगे। आ, Gandhi जी पाश्चात्य समाजवाद के बारे में क्या कहते हैं, हम थोड़ा सा इस पर जो है उन्हीं के शब्दों में बात कर लें कि कहते हैं कि मैं पाश्चात्य समा, समाज व्यवस्था का एक सहानुभूतिपूर्ण विद्यार्थी रहा हूं और मैंने पाया है कि पश्चिम की आत्मा के उत्ताप की तह में सत्य की अथक खोज विद्यमान है। मैं इस भावना का आदर करता हूं। हमें वैज्ञानिक अन्वेषण की इसी भावना के साथ अपनी प्राच्य संस्थाओं का अध्ययन करना चाहिए। इसमें हम एक ऐसे सच्चे समाजवाद का विकास कर सकते हैं जिसकी दुनिया ने अब तक कल्पना ही नहीं की है। Gandhi जी मानते हैं कि इस तरीके से Gandhi जी मानते हैं कि जो प्राच्य समाजवाद है, यानी कि प्राच्य संस्थाएं हैं, पूरब की संस्थाएं हैं, जिन सभ्यताएं हैं, जिन जिनमें हम जो जो जिनमें Gandhi जी एडजस्ट कर रहे हैं, Gandhi जी जिस संस्था में, जिस सभ्यता में जी रहे हैं, कहते हैं कि उस पूर्वी सभ्यता में समाजवाद के वो मूल्य मौजूद हैं जिन मूल्यों जिन मूल्यों की कल्पना आज तक कभी किसी ने नहीं की है। Gandhi जी कहते हैं कि अगर हम प्राच्यवाद के या प्राचीन या जो ये जो, जो पूर्वी संस्थाएं हैं, अगर उनका हम वैज्ञानिक ढंग से अध्ययन करें तो संभवतः हम एक ऐसे समाजवाद को प्राप्त कर पाएंगे, एक ऐसे समाजवाद को हम देख पाएंगे जिसकी कल्पना आज तक नहीं की गई है। Gandhi जी जो है इस तरीके से पश्चिमी समाजवाद की विचारों की आलोचना करना शुरू करते हैं। वे कहते हैं कि यह नहीं हो सकता कि कोई आदमी सक्रिय अहिंसक हो।
एक्टिव नॉन वायलेंट की बात वो कहते हैं कि ऐसा नहीं हो सकता कि कोई भी आदमी जो है सक्रिय अहिंसक हो, किंतु वह सामाजिक अन्याय के विरुद्ध उठ खड़ा ना हो। यानी कि उनकी अहिंसा, अगर वह अहिंसा, अगर वो अहिं, सक्रिय अहिंसक है, अगर वो नॉन वायलेंस की थ्योरी में एक्टिवली विश्वास करता है, फेथ रखता है, तो वो अन्याय के विरुद्ध खड़ा होगा, फिर चाहे वो अन्याय कहीं भी हो रहा हो। दुर्भाग्य से जहाँ तक मैं समझता हूँ, पश्चिम के समाजवादियों ने समाजवादी सिद्धांत को लागू करने के लिए हिंसा का सहारा लिया है। यानी कि वो मानते हैं कि कोई भी व्यक्ति जो अहिंसा के सिद्धांत में सक्रिय रूप से विश्वास करता है, वह अन्याय के खिलाफ उठ खड़ा होगा, वो अन्याय के खिलाफ अपनी बात रखेगा। लेकिन Gandhi जी इस क्रम में कहते हैं कि दुर्भाग्य से जो पश्चिम के समाजवादी लोग हैं, उन्होंने अपने समाजवादी विचारधारा को, अपने समाजवादी विचारों को लागू करने के लिए, अन्याय और शोषण के खिलाफ अपनी विचारधारा, अपने विचार को लागू करने के लिए दुर्भाग्य से हिंसा का सहारा लिया है। आ, वे कहते हैं कि मेरी सदा ये धारणा रही है कि समाज के सबसे छोटे और निम्नतम वर्ग को भी सामाजिक न्याय ज़ोर ज़बरदस्ती से प्रदान नहीं किया जा सकता। यानी कि वे कहते हैं कि समाजवादी लोग जिस तरीके से वर्ग संघर्ष या सामाजिक क्रांति करके हिंसा के माध्यम से, ज़ोर ज़बरदस्ती के माध्यम से निम्नतम लोगों के लिए, समाज के सबसे पिछड़े लोगों के लिए, अंतिम जन के लिए सामाजिक न्याय स्थापित करना, करने का प्रयास कर रहे हैं या करना चाहते हैं, वह कभी भी स्थायित्वपूर्ण नहीं होगा, वो कभी भी ऐसा नहीं होगा जो सस्टेन करे, वो कंटिन्यू करे। कहते हैं कि मुझे इस बात, Gandhi जी कहते हैं कि मुझे इस बात में भी विश्वास है कि समाज के निम्नतम व्यक्तियों को यदि अहिंसक उपायों से उचित प्रशिक्षण दिया जाए तो वे स्वयं अपने प्रति होने वाले अन्यायों को दूर कर सकते हैं। Gandhi जी के को अहिंसा के सिद्धांत में इतना दृढ़ विश्वास है कि अगर समाज के वो कहते हैं कि अगर समाज के सबसे न्यूनतम निम्नतम व्यक्ति को, यानी अन, अंतिम स्तर पर जो व्यक्ति खड़ा है, अगर उसको भी अहिंसा के सिद्धांत का सही ज्ञान दिया जाए तो निश्चित रूप से वह अपने प्रति होने वाले अन्याय के खिलाफ भी उठ खड़ा हो सकता है। और कहते हैं कि इसका सबसे बेहतरीन तरीका क्या है? अहिंसक असहयोग। जब हम राजनीतिक, Gandhi के राजनीतिक विचारों को पढ़े तो जो उनका असहयोग का सिद्धांत है, असहयोग का विचार है, उस पर हम, उस पर भी हमने लंबी चर्चा की थी। और हमने ये जाना था कि Gandhi बताते हैं कैसे अहिंसा जो है कायरों का हथियार नहीं है, यह सबलों का हथियार है, ताकतवर लोगों का हथियार है। तो Gandhi कहते हैं कि जो आत्मिक रूप से सशक्त है और निम्नतम पायदान पे भी खड़ा है तो अगर उसको अहिंसा का सही ज्ञान है, अहिंसा के विचार का सही ज्ञान है और उसका सही उपयोग वह कर सकता है तो वह जो है अपने प्रति अन्याय के लिए वो स्वयं खड़ा हो सकता है। Gandhi जी कहते हैं कि साफ़ तौर पर हिंसा और उससे जड़ी, जुड़ी तमाम बातों में पश्चिमी समाजवादी लोग विश्वास करते हैं और मेरा विश्वास पूर्ण रूप से अहिंसा में है। वे कहते हैं कि मेरा समाजवाद अंतिम व्यक्ति के हित के लिए है। मैं अंधों, बहरों, गूंगों आदि की बलि देकर अपना उत्कर्ष नहीं करना चाहता। उनके समाजवाद में उनके लिए संभवतः, यानी पश्चिम, वो कहते हैं कि पश्चिम के समाजवाद में संभवतः जो है तमाम ऐसे लोगों के लिए कोई स्थान नहीं है जो व्यापक रूप से जो है समाज की, की, की जो व्यवस्था है उसमें सहभागी होने के लिए तत्पर हो पाए। क्यों? क्योंकि जो वैज्ञानिक समाजवाद है, जो पूर्वी जो पश्चिम का समाजवाद है, वो सबके लिए श्रम अनिवार्य कर देता है। लेकिन तमाम ऐसे लोग हैं जो स्पष्टतः शारीरिक श्रम करने की स्थिति में नहीं होते हैं। तो पश्चिमी समाजवाद, जैसे दिव्यांग लोग हैं जो स्पष्टतः शारीरिक श्रम करने की स्थिति में नहीं है, अगर श्रम उनके लिए अनिवार्य कर दिया जाए तो निश्चित तौर पर वह जो है उत्पादन की प्रक्रिया में अपना योगदान नहीं दे पाएँगे और पश्चिम का समाजवाद ऐसी परिस्थिति में उनके लिए कोई जो है व्यवस्था करने व्यवस्था नहीं कर पाता है। तो Gandhi कहते हैं कि पश्चिम के समाजवाद में जो है ऐसे लोगों के लिए कोई स्थान नहीं है और पश्चिम का समाजवाद जो है मूलतः भौतिक उन्नति के उद्देश्य पर केंद्रित है। Gandhi जी का समाजवाद जो है, Gandhi जी के चिन्ह विचार का जो समाजवाद है, वो भौतिक उन्नति के साथ साथ आध्यात्मिक उन्नति का भी मार्ग प्रशस्त करता है। आगे अभी हम चर्चा करेंगे कि Gandhi जी का समाजवाद किस तरीके से भौतिक उन्नति के साथ साथ आध्यात्मिक उन्नति का भी मार्ग प्रशस्त करता है। Gandhi जी कहते हैं कि Gandhi जी एक ऐसे समाजवाद की कल्पना करते हैं, ऐसे समाजवाद का ध्येय रखते हैं जिसमें व्यक्ति जो है आ, अपने व्यक्तित्व की पूर्ण अभिव्यक्ति के लिए स्वतंत्र हो। वे कहते हैं कि जो पश्चिम का समाजवाद है उसमें व्यक्तिगत स्वतंत्रता नाम की कोई चीज़ नहीं है। आ, उसमें आप लिखते हैं कि पश्चिम के समाजवाद में किसी व्यक्ति का जो है वस्तु पर स्वामित्व नहीं रह जाता। आप मूलतः आर्थिक जो संसाधन है, जो आप जो व्यक्तिगत पूंजी है उस पर उसका स्वामित्व नहीं रह जाता है। जब व्यक्तिगत पूंजी पर जो है उसका स्वामित्व नहीं रह जाएगा तो निश्चित तौर पर वह अपने अपने स्व की अभिव्यक्ति को, अपनी व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अभिव्यक्ति को स्पष्टतः नहीं कर पाएगा। और इसी इस नाते भी Gandhi जो है पश्चिम के समाजवाद की आलोचना करते हैं और वे कहते हैं कि वो पश्चिम के समाजवाद की इस आ, समानता के विचार का समर्थन भी कहते हैं और कहते हैं कि समाजवाद जो है एक बहुत ही सुंदर शब्द है और यह जो है समाज में किसी भी प्रकार के द्वैत में विश्वास नहीं करता है, यह सिर्फ़ एकत्व की बात करता है। द्वैत अर्थात मैं और तुम, मैं और वह, पूंजीपति और श्रमिक, इनकी बात वह नहीं करता है। वह क्या करता है समाजवाद? समाजवाद में द्वैत की भावना नहीं होती है, अद्वैत की भावना होती है, एकत्व की भावना होती है, अनेकत्व की भावना नहीं होती है। अर्थात कि कोई अलग नहीं है। लेकिन जो पश्चिम का समाजवाद है वो क्या कहता है? वह द्वैत की भावना से आधारित होता है। वह कहता है कि एक वर्ग पूंजीपति है, दूसरा वर्ग जो है सर्वहारा है। एक वर्ग श्रमिक है, दूसरा वर्ग जो है पूंजीपति है। एक वर्ग सर्वहारा है, दूसरा बुर्जुआ है। यानी कि वह समाज के द्वैत में विश्वास रखता है और उसी समाज के उस द्वैत को खत्म करने के लिए वह जो है हिंसक साधनों का सहारा लेता है। Gandhi जी कहते हैं कि एकत्व की जो उनकी धारणा है वह क्या है? वह बाह्य बाह्य अनेकत्व में तो विश्वास करती है, लेकिन जो है पूर्ण एकत्व बाह्य जो बाह्य अनेकत्व है उसमें तो विश्वास करती है, लेकिन आंतरिक एकत्व में उसका भरोसा बहुत ज़्यादा मज़बूत है। ध्यान दें कि जो पश्चिमी समाजवाद है वह जो है बाह्य एकत्व, बाह्य जो है अनेकत्व में विश्वास रखता है, यानी दो वर्गों में विश्वास रखता है। Gandhi जी बाह्य एकत्व को स्वीकार करते हैं, बाह्य एकत्व को कि ठीक है समाज में अलग-अलग तरह के लोग हो सकते हैं, उनकी विभिन्नताओं को स्वीकार करते हैं। सामान्य शब्दों में कहें तो समाज में व्यक्ति जीवन में जो विभिन्नताएँ हैं उसको Gandhi जी स्वीकार करते हैं, लेकिन मानव जाति की एकता में उनका पूर्ण विश्वास है। इसीलिए Gandhi जी कहते हैं कि जो आंतरिक एकत्व है उसमें उनका भरोसा सबसे बहुत ज़्यादा है। इस तरीके से जो है Gandhi जी पश्चिम के इस सिद्धांत की आलोचना करते हैं। Gandhi जी आगे कहते हैं कि जो है यह समाजवाद जो हिंसा पर आधारित है वह जो है क्या करता है, वह पूंजीपतियों के नाश की बात करता है। वे कहते हैं कि किसी व्यक्ति का मालिक का या पूंजीपति का सर काट देने से वह श्रमिक नहीं हो जाएगा। अर्थात अगर आप उसे समाप्त कर देते हैं, उस, उसके उसके अस्तित्व को ही समाप्त कर देते हैं, तो ऐसा कर देने से जो है वह जो है उसका धड़ काट देने से, उसका सर काट देने से पूंजीपति जो है श्रमिक नहीं बन जाएगा।
इस इस प्रकार जो है Gandhi जी आ, सम, आ, इस पूंजीवाद इस पश्चिमी के समाजवाद की आलोचना करते हैं। एक और पक्ष है Gandhi जी के इस समाज पश्चिमी समाजवाद की आलोचना करने का, वो ये है कि वो कहते हैं कि इस समाजवादी व्यवस्था में भी जो है, चूँकि उत्पादन की प्रक्रिया पर राज्य का नियंत्रण होगा, उसका समाज का नियंत्रण होगा, लेकिन उत्पादन जो है लाभ की पर आधारित होगा कि कितना ज़्यादा से ज़्यादा लाभ कमाया जाए। तो अंततः यह जो है समाजवाद भी जो है अपने प्रकृति में जो है राज्य नियंत्रित पूंजीवाद का स्वरूप धारित, धारण कर लेगा। आगे चल करके चीन जैसे चीन की अर्थव्यवस्था में हम ये देखा भी गया और इसमें उत्पादन की जो बड़ी बड़ी इकाइयाँ हैं, मशीनीकृत औद्योगिक इकाइयाँ हैं, वो खूब फली फूली और जो ग्रामीण संरचना है और जो अंतिम व्यक्ति है वो जो है पुनः जो है इन्हीं बड़ी इकाइयों और इनके इनमें श्रमिक के रूप में काम करने के लिए निर्भर हो जाती है। तो कुल मिलाकर के जो निर्भरता है व्यक्ति की, वो पुनः जो है उसी बड़े उद्योगों पर निर्भर हो जाती है। मूल रूप से जो ग्रामीण सामाजिक व्यवस्था है वो जो है उसी पे निर्भर हो जाती है और जो दस्तकारी है, हाथ की, हाथ के से जो छोटे काम किए जाते हैं, जो कुटीर उद्योग में लोग लगे हैं, किसानी है, इनका जो है इष्टतम जो विकास हो सकना चाहिए, हो, होना चाहिए, वह जो है नहीं हो पाता है। तो इस तरीके से Gandhi जी जो है इस समाजवादी व्यवस्था की आलोचना करते हैं। अब Gandhi जी क्या कहते हैं, Gandhi जी किस तरीके से समाजवाद के बारे में अपनी धारणा को रखते हैं, तो Gandhi जी जो है कहते हैं कि सच्चा समाजवाद जो है हमको अपने पूर्वजों से मिला है। Īśopaniṣad की जो है पहले ऋचा की का ज़िक्र करते हैं और कहते हैं कि जो है हमें हमें हमारे ग्रंथ सिखाते हैं। उस ग्रंथ में लिखा हुआ है कि जो है सब भूमि गोपाल की है, सभी जो ज़मीन है, सभी जो धरती है वो गोपाल की है। गोपाल क्या है? तो Gandhi कहते हैं कि गोपाल का जो शाब्दिक अर्थ है वो चरवाहा है और इसका अर्थ ईश्वर से भी हो सकता है, होता है। लेकिन आधुनिक समय में ईश्वर, अगर हम इसे लौकिक जगत में इस में इसका उपयोग करें तो हम क्या कहेंगे कि लौकिक जगत में यह जो है जनता है, क्योंकि आज लोकतांत्रिक शासन प्रणाली में जो शक्ति की जो संरचना है, शक्ति का जो स्वरूप है, वह जो है जनता में निर्भर करता है। राजनीतिक इकाइयाँ या शासक वर्ग जो है जनता पर शासन करने का जो अधिकार है वह आम जनता से प्राप्त करता है। तो Gandhi जी कहते हैं कि आज के समय में जो है गोपाल की तुलना हम आम जनता से भी कर सकते हैं। तो सब भूमि गोपाल की, यानी कि जो जो कुछ भी है, जितनी ज़मीन है, जो कुछ संसाधन है, वो आम जनता का है। और राज्य जो है, अब Gandhi जी कहते हैं, आगे भी कहते हैं कि यह सही है कि राज्य जो है आज जो है जनता, भूमि पर जनता का स्वामित्व तो नहीं है, वह राज्य नियंत्रित है। लेकिन Gandhi जी के अगर इस विचार का तार्किक विस्तार करें तो हम पाएँगे कि Gandhi जी ये कहना चाहते हैं कि राज्य जो है समस्त भूमि का एक न्यासी के तौर पर काम करे। वे कहते हैं कि गरिमामयी जीवन जीने के लिए जितनी भूमि की आवश्यकता है, उससे अधिक किसी के पास नहीं होनी चाहिए। और वो कहते हैं कि इस तथ्य से कौन असहमत हो सकता है कि आम लोगों की घोर दरिद्रता का कारण है कि उनके पास अपनी कहने के लिए कोई ज़मीन नहीं है। हम जानते हैं कि भारत में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो लैंडलेस हैं, उनके पास खेती करने की तो छोड़िए, अपना अपने जीवन, अपने रहने के लिए भी ज़मीन की ज़मीन नहीं है। और कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनके पास बहुत बड़े पैमाने पर ज़मीन है। तो Gandhi जी के इसी विचार को कि लोगों के पास अपनी ज़मीन हो, उस विचार को आगे चल के विनोबा जैसे लोगों ने जो है भूदान और ग्रामदान जैसे कार्यक्रमों के माध्यम से आगे बढ़ाने का भी प्रयास किया। तो Gandhi जी जब कहते हैं कि अपने समाजवाद में कि सबै भूमि गोपाल की, तो यहाँ गोपाल का जो अर्थ है वो आम जनता से है और इसका जो तार्किक विश्लेषण है वो ये है कि Gandhi जी चाहते हैं कि राज्य जो है प्राकृतिक संसाधनों और के संबंध में और भूमि के संदर्भ में एक न्यासी की भूमिका में काम करे। Īśopaniṣad में जो है कि प्रथम वाक्य Gandhi लिखते हैं कि इसी प्रथम वाक्य में जो है समाजवाद ही नहीं बल्कि साम्यवाद की भी स्पष्ट झलक मिलती है। सच्चाई यह है कि सब जो है जब वो कहते हैं कि ये ये जो समाजवाद का जो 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 Īśopaniṣad का जो विचार है, ये जो है ये नेपथ्य में क्यों चला गया? ये विचार अगर इतना मज़बूत है, वो सवाल तर्क भी करते हैं कि अगर ये सवाल ये अगर ये विचार, ये सिद्धांत इतना महत्वपूर्ण और इतना ताकतवर है, तो ये विचार नेपथ्य में क्यों चला गया? तो Gandhi कहते हैं कि जब कुछ समाज सुधारकों की आस्था हृदय परिवर्तन की विधि से उठ गई, तब वह वैज्ञानिक समाजवाद की तकनीकी में विश्वास करने लगे और इसका जन्म हुआ। Gandhi कहते हैं कि Gandhi को का बहुत दृढ़ विश्वास है कि वो हृदय परिवर्तन के माध्यम से लोगों के विचार और उनके चिंतन में बदलाव ला सकते हैं। तो Gandhi जी क्या कहते हैं कि कुछ समाज सुधारकों का जब जो है हृदय परिवर्तन की तकनीकी से विश्वास उठ गया, उनको ये जो विश्वास था कि लोगों के हृदय में परिवर्तन, उनके विचारों में परिवर्तन ला करके सामाजिक व्यवस्था में परिवर्तन किया जा सकता है, ऐसे महत्वपूर्ण विचार से जब कुछ लोगों का विश्वास उठ गया तो पश्चिम का हिंसक हिंसक तौर तरीकों को अपनाने वाला समाजवादी विचार जन्म ले लिया। Gandhi जी जो है आ, आगे क्या कहते हैं कि जो है अपने समाजवाद के बारे में क्या कहते हैं कि मेरा समाजवाद जो है स्फटिक की तरह स्वच्छ है। वो कहते हैं कि किसी भी आ, पाने किसी भी अच्छी चीज़ को पाने के लिए जो है साधन भी स्पष्ट जो है उतना ही अच्छा होना चाहिए। वो कहते हैं कि अगर आप कोई चीज़ कोई अगर हमारा समाजवाद स्फटिक की तरह स्वच्छ है तो इसको पाने के लिए जो साधन अपनाया जाना चाहिए वो भी स्फटिक की तरह जो है स्वच्छ होना चाहिए। मल Gandhi कहते हैं कि मलिन साधनों का उपयोग करके आप सिर्फ़ मलिन ध्येय को ही सिद्ध कर सकते हैं। और अगर आप ये सोचते हैं कि राजा का सर काट देने से राजा जो है श्रमिक बन जाएगा तो ऐसा नहीं हो सकता है। मालिक का सर काट देने से मालिक कर्मचारी हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा। आप जो है हिंसा के आधार पर जिस समाजवाद की स्थापना करेंगे, वो अंततः जो है उससे बड़ी हिंसा का शिकार होकर के समाप्त हो जाएगा। Gandhi कहते हैं कि जो है हिंसा कभी भी एक जो है अस्थायित्वपूर्ण समाज का निर्माण नहीं कर सकती। वे कहते हैं कि अहिंसा और सत्य जो है आपस में क्या जुड़वा हैं? वे कहते हैं कि जुड़वा भी हैं और नहीं है, वे एक दूसरे के पूरक हैं, एक सिक्के के दो पहलू हैं। जैसे आप अहिंसा, आप कोई भी सिक्का उठाएँ, उसको पढ़ें तो दोनों तरफ़ उसमें लिखे हुए शब्द अलग हो सकते हैं, पर उस सिक्के का मूल्य अलग नहीं होता है, मूल्य बराबर होता है। ठीक उसी तरह से जो अहिंसा और सत्य है, वह दोनों ही जो है अलग अलग शब्द हैं, लेकिन ये इन दोनों के मूल्य एक जैसे हैं। अर्थात जब तक आप अहिंसा को स्वीकार करते हुए और सत्य के बल पर समाजवाद की की स्थापना नहीं करते हैं, वह जो है अस्थायित्वपूर्ण समाजवाद नहीं होगा। वे कहते हैं कि केवल सत्य केवल सत्यनिष्ठा, अहिंसक और शुद्ध शुद्ध हृदय वाले समाजवादी ही जो है भारत में और भारत में ही नहीं वरन पूरे विश्व में जो है समाजवाद की स्थापना कर पाएँगे। और वो कहते हैं कि मेरी जानकारी में बहुत खुली चुनौती कह, के साथ कहते हैं कि मेरी जानकारी में जो है पूरे दुनिया में कहीं भी जो है इस तरीके का विशुद्ध समाजवादी स्वरूप नहीं पाया जाता है। वे कहते हैं कि समाजवाद और साम्यवादी कहते हैं कि वे आर्थिक समानता लाने के लिए जो है कुछ भी कर सकते हैं। वे केवल वे केवल उसके पक्ष में प्रचार करेंगे। किसके पक्ष में? आ, सिर्फ़ जो है श्रमिकों के शोषण के पक्ष में प्रचार करेंगे और उनके मन में एक घृणा पैदा करेंगे पूंजीपतियों के लिए, दूसरे वर्ग के मन में घृणा पैदा करेंगे। अर्थात इस और उसके बाद उनको जो है क्रांति के लिए प्रेरित करके जो है एक घृणा पर आधारित समाजवादी समाज की स्थापना की शुरुआत करेंगे, जहाँ पर समानता को बलपूर्वक लागू किया जाएगा। लेकिन Gandhi जी का समाजवाद क्या है? वह जो है सत्य और अहिंसा के पर आधारित है, उस पर जो है निर्भर है। इसीलिए Gandhi जी के समाजवाद में जो है नैतिक उत्थान, आर्थिक उत्थान के साथ साथ जो है नैतिक उत्थान की भी बात कही गई है। Gandhi जी पश्चिमी समाजवाद के लिए कहते हैं कि जो पश्चिमी तरह का समाजवाद है, यह एक पाल रहित नौका है जो जो है आ, कभी इधर तो कभी उधर हिचकोले खाती रहती है और अपने रास्ते पर आगे बढ़े बिना ही नष्ट हो जाती है। ऐसे लोगों का समाजवाद स्वयं जो है अपनी भलाई नहीं कर सकता, यह समाज की भलाई क्या करेगा। तो वो चाहते हैं कि समाजवाद रूपी नाव को जो है आ, समाज रूपी समुद्र समुद्र में अपना गंतव्य स्पष्ट रूप से पूरा कर पाए, इसलिए उसके सामने कुछ कसौटी होनी चाहिए, कुछ कुछ नैतिक कसौटियाँ होनी चाहिए, जिसके लिए वे सत्य और अहिंसा का सहारा लेते हैं। इस तरीके से जो है Gandhi जी कहते हैं कि जो है जो छोटे और कुटीर उद्योग हैं, जो दस्तकारियाँ हैं, हस्तशिल्प के संसाधन हैं, उनका जो है आ, उनको उन पर जो है आ, कि उनका राष्ट्रीयकरण किया जाए और उन, उन, उन उनके उनके साथ जो है आ, सहयोग उनको आर्थिक और अन्य तरह के सहयोग प्रदान किए जाएँ ताकि जो है वह चीज़ें आगे बढ़ती रहें और लोग ग्रामीण समाज के लोग जो है उत्पादन की छोटी इकाइयों से जुड़ करके स्वावलंबी और आ, खुद पर निर्भर हों स्व, स्व, स्व पर अपने पर निर्भर रहें। वे कभी भी बड़े संसाधन और औद्योगिक इकाइयों के राष्ट्रीयकरण के समर्थक नहीं हैं। और वे कहते हैं कि जो भावी समाज, जो उनके दृष्टिकोण की या उनके विचार की जो समाज व्यवस्था है, वो कहते हैं कि वो मुख्य रूप से चरखा आधारित होगी, चरखा पर निर्भर होगी। इसमें जो है वे सभी चीज़ें शामिल होंगी जिसमें जो है ग्रामीण, जिससे जो है ग्रामीण वासियों का, गाँव के में रहने वाले लोगों का के कल्याण में वृद्धि हो और ग्रामोद्योग जो है पुष्पित पल्लवित हो। ऐसे जो है उद्योग जो है तब तक त्याज्य नहीं किए जाएँगे जब तक कि जो है वे ग्रामवासियों का गला घोटने, ग्राम, ग्रामोद्योगों का गला घोटने वाले न हो। वे कहते हैं कि जो गाँव की दस्तकारी है दूसरे अन्य जो बिजली के कारखाने हैं, पोत निर्माण है, लोहे के कारखाने हैं, दूसरी बड़ी इकाइयाँ हैं, वे सब एक साथ चल सकती हैं, बड़े उद्योग भी चल सकते हैं और जो है छोटी दस्तकारियाँ, हस्तशिल्प, कृषि, ये सब भी चल सकता है। लेकिन Gandhi जी चाहते हैं कि जो ग्रामीण समाज की निर्भरता बड़े उद्योगों पर है वह न रह जाए। Gandhi जी पूंजीवाद की भी इसी तरीके से आलोचना करते हैं और चूँकि बड़े उद्योगों को का नाश या समाप्त करने का काम समाजवाद में भी नहीं होता है और अंततः श्रमिक उन्हीं बड़े उद्योगों पर निर्भर हो जाता है, चूँकि Gandhi के चिंतन में व्यक्ति प्रायः जो है चिंता के केंद्र में दिखता है और उनके विचार और उनके चिंतन में सबसे जो है महत्वपूर्ण केंद्रीकृत इकाई है, केंद्रीय इकाई है, इसीलिए Gandhi जी चाह, जो है, जो निर्भरता का क्रम है उसे ही पलट देना चाहते हैं, उसे उलट देना चाहते हैं। वे चाहते हैं कि जो बड़ी औद्योगिक इकाइयाँ हैं उन पर जो है श्रमिकों और ग्रामीण लोगों का की निर्भरता न हो, बल्कि इन बड़ी औद्योगिक इकाइयों की निर्भरता ग्रामीण समाज पर हो। अपनी आवश्यकताओं और अपनी जरूरतों के लिए वो जो है इन ग्रामीण इकाइयों पर निर्भर हो, न कि ग्रामीण इकाइयाँ अपनी जरूरतों के लिए इन पर निर्भर हों। इस तरीके से जो है Gandhi जी कहते हैं कि यदि केंद्रीकृत उद्योगों की आयोजना और जो है स्वामित्व राज्य के हाथ में हो तो जीवन के लिए अनिवार्य वस्तुओं का केंद्रीकरण जो है सार्वजनिक कल्याण में सहायक होगा। यानी कि Gandhi जी बड़े औद्योगिकों, बहुत जो है आ, बड़े उद्योग की कल्पना या बड़े उद्योगों को के राष्ट्रीयकरण की बात करते हैं, लेकिन जो समा, लेकिन उसको जो है प्राप्त करने के लिए पश्चिमी ढंग का जो है समाजवाद जिसका जन्म हिंसा के वातावरण में हुआ है, उसका समर्थन वे नहीं करते हैं। वे क्या कहते हैं कि जो है आ, एक ऐसे समाजवाद की शुरुआत की जानी चाहिए जिसकी जो जिसकी शुरुआत पंचायत से हो, ग्रामीण समाज से हो और प्रत्येक गाँव एक गणतंत्र के रूप में, एक स्वतंत्र गणतंत्र के रूप में काम करे, एक स्वतंत्र पंचायत के रूप में काम करे और वह जो है अपनी दैनिक आवश्यकताओं से लेकर के अपनी देखभाल और समूची दुनिया से अपनी रक्षा तक के लिए आत्मनिर्भर हो। और कहते हैं कि इस प्रकार के सम, का जो समाज होगा वो अंततः जो है सुसंस्कृत समाज होगा, अत्यंत सुसंस्कृत समाज होगा, जिसमें प्रत्येक स्त्री और पुरुष को यह पता होगा कि उसे क्या करना चाहिए। लेकिन Gandhi जी कहते हैं इन सबसे बड़ी बात उन्हें यह पता होगा कि उन्हें क्या नहीं करना चाहिए। और ये सही बात, ये सबसे बड़ी बात यही है कि अगर आपको ये पता है कि आपको क्या करना चाहिए, ये अच्छी बात है, लेकिन अगर आपको उससे अच्छी बात है अगर आपको ये पता हो कि आपको क्या नहीं करना चाहिए। तो Gandhi जी कहते हैं कि अगर इस तरह का समाज बनता है, इस तरह की व्यवस्था बनती है, तो जो है व्यक्तियों को ये पता होगा कि उन्हें क्या करना चाहिए, इसके साथ साथ उन्हें यह भी पता होगा कि उन्हें क्या नहीं करना चाहिए। इस बात को हम थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। Gandhi जी इस समाजवाद को लाने के लिए जो जो व्यवस्था देते हैं, हमको इस बात का अंदाजा अभी तक लग गया होगा कि Gandhi जी जो है ट्रस्टीशिप के विचार को मूल जो है मानते हैं, महत्वपूर्ण मानते हैं। तो जो पश्चिम का समाजवाद है वो क्या करता है, पश्चिम का समाजवाद और ट्रस्टीशिप आपस में बिल्कुल भिन्न है, इनका दोनों से कोई संबंध नहीं है। कैसे नहीं है? पश्चिम के समाजवाद, पश्चिमी समाजवादी दृष्टिकोण में विश्वास रखने वाले लोग Gandhi के इस समाजवादी स्वरूप की आलोचना करते हैं। लेकिन वे ये बताते हैं, लेकिन वो भूल जाते हैं कि जो Gandhi का ये कहते हुए उसकी आलोचना करते हैं कि Gandhi जी का जो समाजवाद है वह जो है पूंजीवादियों के हितों का पक्ष पोषण करता है और जो है हिंसक क्रांति के माध्यम से जिस प्रकार के समाजवादी व्यवस्था का बन सकती थी, जिसमें समा, असमानताओं को और तमाम तमाम जो है एक वर्ग की जो समस्या उसका समाधान देखा जा सकता था, Gandhi जी का ट्रस्टीशिप का विचार जो है इस संभावना को समाप्त कर देता है। लेकिन Gandhi जी का जो विचार है ट्रस्ट, ट्रस्टीशिप का, वह जो है समाजवाद के इन आलोचनाओं से बहुत परे है। समाजवाद की जो ये आलोचनाएँ हैं ट्रस्टीशिप के विचार की, वो बहुत ही सीमित हैं, क्योंकि मैंने पिछले भी लेक्चर में आपको बताया था कि वे लोग जो है Gandhi के जो आर्थिक विचार है, जिसका जो इसका सीधा संबंध ट्रस्टीशिप के साथ साथ स्वदेशी के साथ सर्वोदय से जुड़ा हुआ है, उसकी जो है आलोच उसका उसकी आलोचना ये नहीं कर पाते हैं। Gandhi जी अपने दर्शन के माध्यम से, अपने विचार के माध्यम से, अपने आर्थिक चिंतन के माध्यम से उस व्यवस्था सर्वोदय की व्यवस्था करते हैं जिसमें किसी वर्ग को समाप्त कर देने या उसके नाश कर देने का प्रयास नहीं किया जाता है। तो इस तरीके से Gandhi जी जो है, जो आ, का जो विचार है वो समाजवाद, वर्तमान जो है पश्चिमी समाजवादी जो चिंतन है उससे अलग है, उसकी विचारधारा से मेल नहीं खाता है। Gandhi इस तरीके से अपने समाजवाद को स्थापित करने का प्रयास करते हैं। आ, मेरे ख्याल से आप लोगों को इस लेक्चर के माध्यम से Gandhi जी के समाजवादी समाजवाद पर Gandhi जी की का जो विचार है और पश्चिमी, खासकर पश्चिमी समाजवाद पर जो Gandhi जी का विचार है और Gandhi जी उसकी आ, किस प्रकार से आलोचना करते हुए अपना स्वच्छ जो है समाजवाद का विचार प्रस्तुत करते हैं, इस पर आपको एक समझ विकसित करने का मौका मिला होगा। उम्मीद करता हूँ कि आप इस लेक्चर से जो है इस पर अपना एक जो है कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने में सफल हो पाए होंगे। तो इस क्रम में अगर आपका कोई सवाल हो आप हमसे पूछ सकते हैं अपना कैमरा ऑन करके। कोई सवाल? सोनू, रिंकू, अगर आप लोगों का कोई सवाल हो।
No sir.
कोई सवाल नहीं। सोनू, आपका कोई सवाल? सोनू, आपका कोई सवाल है?
हमें लगता है कि सोनू जी सोनू।
सर सर पूछना था कि सर 1960 और 70 के दशक में जो वैश्विक मंदी शुरू हुआ था
जी। जी जी।
उसको लेकर के जो मतलब समाजवादी टाइप को लेके समाजवाद को लेके चलने वाले जैसे राम मनोहर लोहिया हुए जयप्रकाश नारायण हुए ये सब लोग लेके चल रहे थे।
जी जी।
जो उन्हीं लोग के टाइम के बाद खत्म हो गया और उनको लेकर के उनके नेतृत्व में कितने नेता बन गए और आज जो समाजवाद के नाम पे चल रहा है लेकिन वो समाजवाद का कुछ नहीं कर रहे हैं तो ऐसा अब के दशक में 2000 के दशक में ऐसा मतलब अब समाजवाद का कोई मूल रह गया है।
हाँ बड़ा बेहतरीन सवाल है, बहुत अच्छा सवाल सोनू आपका। ये सवाल बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव आंसर की डिमांड करता है, हम एक लंबे आंसर की डिमांड करता है, लेकिन फिर भी हम आपको नटसेल में समझाने की कोशिश करेंगे कि क्या है। आपने सही बताया कि भारत में जो है समाजवादी जो विचार है उसको जेपी और लोहिया के नेतृत्व में, और खुद जो है उस तरह के समाजवाद पर जवाहरलाल नेहरू का भी भरोसा था और राज्य नियंत्रित औद्योगिकरण इकाइयों की स्थापना करके स्वयं नेहरू जी ने भी जो है उस विचारधारा को आगे बढ़ाया था, लेकिन उस विचारधारा का Gandhi के समाजवाद से कोई लेना देना नहीं था। नेहरू के ध्यान देंगे, लेकिन जेपी और लोहिया का जो समाजवाद था उसमें जो है Gandhi के विचारों का पुट झलकता था। तो जेपी और लोहिया के विचार कितने फॉलो हो पाए, उसका, उसको, उसको कितना आगे बढ़ाया गया भारत में, ये जो है एक अलग सवाल है। निश्चित तौर पर जो है चूंकि सीधी राजनीति में उनकी, उनकी राजनीतिक जो नीति निर्माण की व्यवस्था है उनमें उनका जो है हस्तक्षेप तो था, लेकिन प्रभावकारी, प्रभावशाली हस्तक्षेप नहीं था। संभवतः इसीलिए जो Gandhi के दृष्टिकोण का समाजवाद था उसकी स्थापना कर हो पा, नहीं हो पाई। लेकिन जो एक पश्चिमी जो समाजवादी व्यवस्था का जो दृष्टिकोण था, जिसको रूस में और चीन में हिंसा के माध्यम से प्राप्त किया गया था, उसको जो है मिश्रित अर्थव्यवस्था का या समाजवादी अर्थव्यवस्था का नाम देकर के राज्य नियंत्रित औद्योगिकरण के द्वारा जवाहरलाल नेहरू की नीतियों ने उसको अपनी नीतियों में लागू किया था। लेकिन उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में जब दुनिया में पूंजीवाद एक बड़ी विचारधारा के रूप में सामने आया और सोवियत संघ का पतन हुआ, तो एक बड़े ही चालाकीपूर्ण तरीके से पूरी दुनिया को यह जो है मैसेज दिया गया, संदेश देने में पश्चिमी औद्योगिक पूंजीवाद सफल हो गया कि अब जो है सोवियत संघ का पतन होने के साथ ही साथ अब जो है दुनिया एक ध्रुवी हो गई है और दुनिया में एक ही विचार जो है अब अस्तित्वमान है वो है लोकतांत्रिक पूंजीवाद का। और जो है इतिहास का अब अंत हो चुका है, विचारधारा का अंत हो चुका है। फ्रांसिस फुकुयामा नाम के एक विचारक हुए जिन्होंने किताब लिखी एंड ऑफ़ हिस्ट्री, उन्होंने बताया कि किस तरीके से जो है अब इतिहास का अंत हो चुका है और जो भी इतिहास भविष्य में लिखा जाएगा, जो होगा, वह इतिहास पूंजीवादी लोकतंत्र का इतिहास होगा। इसी तरह से डेनियल बेल नाम के एक विचारक हुए, उन्होंने एंड ऑफ़ आइडियोलॉजी की बात कही। उन्होंने कहा विचारधाराओं का भी अंत हो चुका है, अब पूरी दुनिया में एकमात्र विचारधारा बची है, जो सबसे ताकतवर विचारधारा है, वो है पूंजीवादी लोकतंत्र की विचारधारा। यानी कि हर तरीके से समाजवादी, साम्यवादी विचारधाराओं को समाप्त कर देने की बात कही गई। तो 90 के दशक के बाद से ही जो है बहुत बड़े पैमाने पर आप देखेंगे कि दुनिया के हर लगभग सभी देशों ने अपनी अर्थव्यवस्थाओं को बाज़ार के लिए खोल दिया था। मैंने अभी इस लेक्चर में शुरू में बताया था कि समाजवाद प्रतियोगिता मूलक अर्थव्यवस्थाओं का विरोध करता है, यानी प्रतियोगी अर्थव्यवस्थाओं का विरोध करता है। लेकिन 1990 के बाद दुनिया की सारी अर्थव्यवस्थाएँ मुक्त बाज़ार की प्रतियोगिताओं के लिए खोल दी गई, कहीं पर मजबूरी में खोली गई और कुछ अर्थव्यवस्थाएँ जो है पश्चिमी विचारधारा के प्रभाव में आकर खुली। भारत भी जैसा कि आप जानते हैं कि नब्बे के बाद जो है मनमोहन सिंह उस समय वित्त मंत्री हुआ करते थे, उनके नेतृत्व में, और पीवी नरसिम्हा राव प्रधानमंत्री हुआ करते थे, उन दोनों लोगों के नेतृत्व में भारत की अर्थव्यवस्था को भी जो है समाजवादी अर्थव्यवस्था से हटा करके जो है वैश्विक वैश्विक अर्थव्यवस्था में खुले प्रतिस्पर्धा के लिए जो है खोल दिया गया। तो समाजवाद इन चीज़ों का विरोध करता था, उन सभी विरोधी बातों को, समाजवाद जिन बातों का विरोध करता था उन सभी बातों को समाप्त करके दुनिया की सभी अर्थव्यवस्थाओं को लगभग लगभग खोल दिया गया। तो इस प्रक्रिया में लोक जो है वैश्वीकरण, निजीकरण की प्रक्रिया को बहुत बल मिला, उदारवादी, उदारवाद को बल मिला, जिसको हम लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन के नाम से जाते हैं, जान, जा, जानते हैं एलपीजी। तो इसको बहुत तेज़ी से प्रसार मिला और अभी तक इसका इस, जो है इसका प्रसार पूरी दुनिया में जारी है। लेकिन आ, आपका सवाल इसलिए जब बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है सोनू कि आज जब दुनिया वैश्विक महामारी से गुजर रही है, इस कोरोना संकट से गुजर रही है, तो लगभग पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्थाएँ जो है एक दूसरे से खुद को अलग करने की कोशिश कर रही हैं, डीकपलिंग करने, इकोनॉमिक का इकोनॉमिक जो इकोनॉमी है, वर्ल्ड इकोनॉमिक सिस्टम है, उसमें जो डिफरेंट डिफरेंट इकोनॉमीज हैं वो एक दूसरे से डीकपलिंग करने का विचार कर रही हैं, एक दूसरे से अपने आप को अलग करके स्वतंत्र अर्थव्यवस्थाओं के रूप में अपने आप को विकसित करना चाह रही हैं। साथ ही साथ जो है लगभग लगभग दुनिया की सभी अर्थव्यवस्थाएँ अब जो है गांधीवादी समाजवाद की तरफ़ बढ़ने की भी आवश्यकताओं पर बल दे रही हैं। वे चाहती हैं कि किस तरीके किसी जो है स्वदेशी के विचार को अपनाया जाए। जो आयात और निर्यात आधारित अर्थव्यवस्था जो है आर्थिक प्रणाली थी, उस पर जो है लगाम लगाने की बात अब लगभग लगभग सभी अर्थव्यवस्थाएँ सोच रही हैं और वो चाह रही हैं कि अपनी आवश्यकताओं और अपनी जरूरतों के जो दैनिक उपभोग की चीज़ें हैं, कम से कम उनका उत्पादन जो है अपने ही देश में किया जाए, स्वदेशी के जो है को अपनाया जाए। तो इस तरीके से जो एक बहुत बड़े पैमाने पर तमाम जनसंचार के दूसरे माध्यमों का प्रयोग करते हुए जो पश्चिमी पूंजीवादी जो आर्थिक प्रणाली है, इसका जो प्रचार प्रसार जोरों शोरों पर हुआ था, बहुत जल्दी ही ये तमाम तरह के सामाजिक, आर्थिक और पर्यावरणीय संकटों का सामना कर रही है। तो ऐसे में जो हम जो Gandhi जी के विचारों का जो अर्थशास्त्र है वो एक बार पुनः प्रासंगिक होकर सामने आ गया है। और ऐसे में ये बहुत ही समीचीन है और स्वाभाविक भी है कि Gandhi जी के समाजवादी विचारों पर चर्चा की जाए और तमाम तरह के संकटों से उबरने और उनका समाधान कर पाने में Gandhi जी के अर्थशास्त्र की जो का जो विचार है, उसमें उसकी भूमिका महत्वपूर्ण हो सकती है। और कोई प्रश्न? तो ठीक है, फिर समाप्त करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का और कोशिश करते हैं कि फिर नेक्स्ट क्लास में किसी ऐसे ही मुद्दे पर हम आपस में बात करेंगे। ठीक है? सो धन्यवाद।
ठीक है सर। नमस्कार।
ठीक है सर।
नमस्ते नमस्ते नमस्ते।
प्रणाम सर।